Earth Education Centre में आपका स्वागत है। आज हम लोग bihar SSC Inter level 2023 के होने वाले प्रारंभिक एग्जाम का हम लोग <clears throat> जीके सेक्शन करने वाले हैं, जिसमें आपको 50 एमसीक्यू देखने को मिलेंगे का सेट नंबर 2 करने वाले हैं। इसके पहले सेट 1 इस चैनल के माध्यम से प्रोवाइड कराया जा चुका है और साथ ही इसका प्रीवियस ईयर भी इस चैनल पर अपलोड कर दिया गया है। तो यदि अभी तक आप लोग वीडियो को नहीं देखे हैं तो चैनल के प्लेलिस्ट में जाकर वीडियो को देख सकते हैं। और इसका फुल लेंथ टेस्ट देने के लिए टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लीजिए। डिस्क्रिप्शन के नीचे मेरा टेलीग्राम का लिंक मिल जाएगा, वहां आपका full length test every Sunday आपको प्रोवाइड कराया जाएगा Pdf के रूप में, और वहां से जाकर आप उसका <clears throat> test लगा सकते हैं। तो चलिए हम लोग वीडियो को शुरू करते हैं। आज के सेट का पहला प्रश्न है, भारत में सर्वाधिक चांदी उत्पादन करने वाला प्रदेश कौन सा है? आपको बताना है कि भारत में जो है सर्वाधिक चांदी उत्पन्न करने वाला प्रदेश कौन सा है? महाराष्ट्र, कर्नाटक, बिहार या राजस्थान? इस प्रश्न का सही उत्तर होगा भारत में सर्वाधिक चांदी उत्पादन की अगर बात करें तो राजस्थान में। ऑप्शन डी इसका क्या होगा, राइट आंसर हो जाएगा। देखिए बुक और ऑथर से यहाँ से हर सेट में तीन, दो से तीन प्रश्न यहाँ पूछे जाएंगे। दूसरा प्रश्न है, प्राइमरी कलर्स पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई है? आपके ऑप्शन जो है इस प्रकार दिए हुए हैं, Bernard Jordan, Michael Jordan, Joe Klein या माइकल ओराइनी। इस प्रश्न का सही उत्तर होगा ऑप्शन सी जो क्लाइन, गुमनाम। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। प्राइमरी कलर्स पुस्तक के लेखक जो है जो क्लाइन है। ये बिल्कुल ही आसान प्रश्न है। देखिए जीके आपको इसी प्रकार देखने को मिलेंगे। सी ऑफ ट्रांसक्विलिटी स्थित है दक्षिणी पूर्वी अफ्रीका में, रूस की पश्चिमी घाटी में, या चंद्रमा पर, या भारत के पश्चिमी तट पर। इसका सही आंसर होगा ऑप्शन सी, चंद्रमा पर जो है सी ऑफ ट्रांसक्विलिटी जो स्थित है वो चंद्रमा पर स्थित है।
जो शांत सागर चंद्रमा पर स्थित है, इसको शांत सागर के रूप में जानते हैं। सी ऑफ ट्रांसक्विलिटी का अर्थ होता है शांत सागर। चंद्रमा का पृष्ठभाग जहां सूर्य की किरण नहीं पहुंचती है और हमें नहीं दिखाई देता, यह भाग को ही क्या कहा जाता है? शांत भाग कहा जाता है। शांत सागर के रूप में भी हम इसे जानते हैं। तो ये दोनों फैक्ट आप लोग ध्यान में रखेंगे। अगला जो प्रश्न है, साइलोक कौन सी पुस्तक का मुख्य पात्र है? साइलोक की अगर बात करें तो साइलोक जो है मर्चेंट ऑफ वेनिस का पात्र है। तो ऑप्शन ए इसका क्या होगा? राइट आंसर हो जाएगा। देखिए बेरोजगारी से भी इकोनॉमिक्स से तीन से चार क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे इसमें। संरचनात्मक बेरोजगारी किस कारण उत्पन्न होती है? तो इस प्रश्न का सही उत्तर होगा अपस्फीति की दशा के कारण जो होती है संरचनात्मक बेरोजगारी उत्पन्न होती है। तो बेरोजगारी का के इकोनॉमिक्स का जो है तीन चार टॉपिक जो है वो हम आपको सेपरेट वीडियो प्रोवाइड करा देंगे फुल डिटेल के साथ। संरचनात्मक बेरोजगारी, प्रच्छन्न बेरोजगारी, छिपी हुई बेरोजगारी, तो सारे जो है वो बेरोजगारी पर हम एक सेपरेट वीडियो आपको प्रोवाइड करा देंगे ताकि यहाँ से आपको जो भी प्रश्न पूछे जाते हैं वो आपको मिस ना हो। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर छः, अमेरिका द्वारा खाड़ी युद्ध द्वितीय में किस पर और कब आक्रमण किया गया था? इस प्रश्न का सही उत्तर होगा इराक पर 20 मार्च 2003 को आक्रमण किया गया था। ऑप्शन सी इसका क्या होगा? सही उत्तर हो जाएगा। अगला जो प्रश्न है, भारत की मुख्य भाषा किस अनुसूची में शामिल किया गया है? तो भारत की मुख्य भाषा आप लोगों को पता होगा कि भारत की आठवीं अनुसूची में शामिल किया गया है। तो ऑप्शन ए इसका क्या होगा? सही उत्तर हो जाएगा। भाषा से रिलेटेड Pdf भी हम आपको प्रोवाइड करा देंगे। भाषा से रिलेटेड जो संविधान में कितनी भाषा और कब कब इंक्लूड किया गया है, ये Bihar SSC CGL graduate level में भी यहाँ से प्रश्न पूछे गए थे कि उन्नीस सौ सड़सठ में कौन सी भाषा ऐड किया गया था, तो यहाँ से एक प्रश्न पूछे जाते हैं। भारतीय संविधान में कहा गया है कि हिंदी, हिंदी को भारत का राष्ट्रीय भाषा होगी या प्रशासनिक सरकार के बीच संचार की भाषा होगी, भारतीय संघ की सरकारी भाषा होगी या केंद्र सरकार और प्रादेशिक सरकारों के बीच संचार की भाषा होगी।
इस प्रश्न का सही उत्तर होगा भारत की राष्ट्रभाषा होगी। भारत की राष्ट्रभाषा होगी। अगर बात करें हिंदी की, 14 सितंबर उन्नीस सौ उनचास, 14 सितंबर को हिंदी दिवस मनाया जाता है, आपको पता होगा। भारत की संविधान सभा 343 अनुच्छेद 343 के अनुसार हिंदी को भारतीय संघ की राजभाषा के रूप में स्वीकार किया गया है। हिंदी इन राज्यों की राजभाषा है, जैसे उत्तर प्रदेश हो गई, बिहार हो गया, एमपी हो गया, राजस्थान हो गया, हरियाणा हो गया, हिमाचल प्रदेश, दिल्ली, केंद्र शासित प्रदेश अंडमान निकोबार, पंजाब, गुजरात, महाराष्ट्र द्वितीय भाषा के रूप में इसे मान्यता दी गई है। याद रखिएगा, इसे द्वितीय भाषा के रूप में मान्यता प्रदान की गई है इन राज्यों में, क्योंकि यहाँ पर बहुल जो बोली जाती है वो है हिंदी। अगला जो प्रश्न है, आगे जो प्रश्न है, क्विटजल किस देश की मुद्रा है? देखिए करेंसी से भी आपको प्रश्न देखने को मिलेंगे। क्विटजल जो है किस देश की मुद्रा है? तो इस प्रश्न का सही उत्तर होगा ग्वाटेमाला। ग्वाटेमाला का जो है मुद्रा है वो किटजल है, करेंसी का नाम जो है किटजल है, ये आप लोग ध्यान रखेंगे। तो ऑप्शन सी इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, रूस का बाकू क्षेत्र निम्नलिखित में किसके लिए जाना जाता है? रूस का जो है बाकू क्षेत्र है वो किसके लिए प्रसिद्ध है? तो रूस के अगर बाकू क्षेत्र की बात करें तो वो जो प्रसिद्ध है किसके लिए है? तो यह है पेट्रोलियम उत्पादन के लिए। पेट्रोलियम उत्पादन के दृष्टिकोण से रूस का जो बाकू क्षेत्र है वो प्रसिद्ध है। तो ऑप्शन सी इसका क्या होगा? सही उत्तर हो जाएगा। सूची वन को सूची टू से मिलान करना है। तो देखिए यहाँ देश दिया हुआ है और यहाँ स्थानीय पवन का नाम दिया हुआ है, किस देश की कौन सी स्थानीय पवन है वो बताना है। तो ऑस्ट्रेलिया को, ऑस्ट्रेलिया की जो, ऑस्ट्रेलिया की जो पवन है वो है कौन है? बिल्ली बिल्ली होती है। चीन के पवन की बात करें तो चीन का जो होता है टाइफून है, और फ्रांस की बात करें तो फ्रांस का जो है मिस्ट्रल होगा, और वेस्ट इंडीज का जो रिमेनिंग बच गया वो क्या है? हरिकेन, जिसे प्रभंजन के रूप में भी जाना जाता है। तो इस तरह से ए का क्या होगा? ए का टू होगा, बी का तीन होगा। देखिए ऑप्शन ए में ए का टू, बी का तीन और सी का फोर और डी का वन है। तो ऑप्शन ए इसका क्या होगा? राइट आंसर हो जाएगा। ऑस्ट्रेलिया की जो पवन का नाम है वो बिल्ली बिल्ली है, चीन के पवन का नाम टाइफून है और वेस्ट इंडीज के पवन का नाम प्रभंजन है। तो ये सारे फैक्ट आप लोग ध्यान में रखेंगे, यहाँ से भी प्रश्न पूछे जाते हैं।
आगे जो प्रश्न है, भारत का national atlas and thematic mapping organisation निम्नलिखित में से किस स्थान पर अवस्थित है? भारत में जो national atlas and thematic mapping organisation जो है वो कहाँ अवस्थित है? इस प्रश्न का सही उत्तर होगा ऑप्शन सी कोलकाता में। ऑप्शन सी इसका क्या होगा? राइट आंसर हो जाएगा। यह संगठन जो है भारत सर्वेक्षण विभाग के अंतर्गत कार्यरत है। भारतीय सर्वेक्षण विभाग मानचित्र कला और राष्ट्रीय आवश्यकताओं की पूर्ति करना जो है national atlas and thematic mapping organisation का प्रमुख कार्य है। तो ये आप लोग ध्यान में रखेंगे। बहुत ही आसान प्रश्न है। मानस वन्यजीव उद्यान कहाँ स्थित है? तो मानस जो है, इस प्रश्न का उत्तर क्या होगा? ऑप्शन ए असम राज्य में हो जाएगा। अगला जो प्रश्न है वो है उत्पादन फलन अभिव्यक्ति करता है। ये भी इकोनॉमिक्स से प्रश्न है। तो इस प्रश्न का सही उत्तर होगा भौतिक निवेश और उत्पादन के बीच के प्रौद्योगिकी संबंध को ही क्या कहते हैं? उत्पादन फलन कहते हैं। यानी भौतिक निवेश, ठीक है, जो भी निवेश किया गया है और उत्पादन के बीच प्रौद्योगिकी संबंध को ही क्या है? प्रोडक्शन कहेंगे, उत्पादन फलन कहेंगे। तो ऑप्शन ए इसका क्या होगा? सही आंसर हो जाएगा। देखिए चौरासी सौ सत्तर मीटर की ऊंचाई पर विश्व का पांचवा सबसे बड़ा पर्वत कौन सा है? देखिए यहाँ पर पांचवा सबसे बड़ा पर्वत पूछ लिया गया है, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा? कंचनजंगा, जो कि हमारे भारतीय राज्य सिक्किम में अवस्थित है। तो ये, ये, ये आप लोग ध्यान में रखेंगे। सूर्य ग्रहण कब होता है? सूर्य ग्रहण कब होता है? तो आप लोगों को पता है कि सूर्य ग्रहण जो है जब चंद्रमा, जब चांद जो है पृथ्वी और सूर्य के मध्य आ जाता है, ये पृथ्वी है और सूर्य, सूर्य के मध्य जब आ जाता है चांद, तो क्या होता है? सूर्य ग्रहण होता है। क्योंकि चंद्रमा की छाया पृथ्वी पर पड़ती है, जिसके कारण पृथ्वी पर पड़ती है, जिसके कारण पृथ्वी के कुछ भाग या पूरे भाग से सूर्य दिखाई नहीं देता। ये चांद आ गया बीच में, ये चांद आ गया, यहाँ पर सूर्य है और ये पृथ्वी है। अब ये जो भाग है, कुछ भाग या पूरा भाग जो है पृथ्वी को ढक देता है, जिससे कि सूर्य हमें दिखाई नहीं देता है। इस कारण से हमें क्या है? सूर्य ग्रहण। और ये हमेशा जो है सूर्य ग्रहण अमावस्या को दिखाई देता है। ये चीज़ आप लोग ध्यान में रखेंगे। तो यहाँ ऑप्शन देख लीजिए, पृथ्वी, चंद्रमा के बीच सूर्य आ जाती है। नहीं, सूर्य कभी नहीं आती है, सूर्य और पृथ्वी के बीच चंद्रमा आ जाती है, ये बिल्कुल सही है। ऑप्शन बी इसका क्या होगा? सही उत्तर हो जाएगा। आगे जो प्रश्न है, भारत का अंतिम मुगल सम्राट कौन था? भारत का अंतिम मुगल सम्राट कौन था? तो इस प्रश्न का सही उत्तर होगा ऑप्शन डी। भा अंतिम मुगल सम्राट की अगर बात करें तो बहादुर शाह द्वितीय था, जो कि अठारह सौ सत्तावन ईस्वी में विद्रोह के पश्चात अंग्रेज ने बहादुर शाह जफर को बंदी बनाकर रंगून जेल भेज दिया था। रंगून जेल भेज दिया था। रंगून के जेल में ही बहादुर शाह की मृत्यु हो जाती है। पहला मुस्लिम आक्रमणकारी सन 1712 ईस्वी में भारत आया, उसका नाम क्या था? तो पहला जो मुस्लिम आक्रमणकारी जो कि 712 ईस्वी में भारत पर आक्रमण करने में सफल हुआ था वो था मोहम्मद बिन कासिम। <clears throat> तो इस प्रश्न का सही उत्तर क्या होगा? ऑप्शन डी हो जाएगा इसका सही उत्तर। राजा दाहिर को हराया था, सिंध के राजे थे। भारत के सर्वप्रथम 16 अप्रैल अठारह सौ तिरपन को प्रथम रेलगाड़ी चलाई गई। उस समय भारत के गवर्नर जनरल कौन थे? इस प्रश्न का सही उत्तर जो होगा लॉर्ड डलहौजी। ऑप्शन बी इसका क्या होगा? राइट आंसर होगा। 16 अप्रैल अठारह सौ तिरपन ईस्वी को जो गाड़ ट्रेन चलाई गई थी मुंबई से थाने के बीच में चलाई गई थी, उसकी जो लंबाई थी 34 किलोमीटर थी। ये भी आप लोग ध्यान में रखेंगे। और डाक चलन भी इसी के कार्यकाल में चला था, लॉर्ड डलहौजी के कार्यकाल में, ये भी आप लोग ध्यान में रखेंगे। पंडित जवाहरलाल की निम्नलिखित कृतियों में से किस पर दूरदर्शन सीरियल बन चुका है? पंडित जवाहरलाल नेहरू की कृति पर कौन सी दूरदर्शन सीरियल बन चुका है? तो इस प्रश्न का सही उत्तर जो होगा वो होगा भारत एक खोज। ऑप्शन ए इसका क्या होगा? राइट आंसर हो जाएगा। जहांगीर का मकबरा कहाँ पर है? तो जहांगीर का मकबरा की अगर बात करें तो ऑप्शन सी लाहौर में है। अगला जो प्रश्न है, उत्पादन लागत पर सकल घरेलू उत्पाद होता है। कह रहा है उत्पादन लागत पर जो सकल घरेलू उत्पाद होता है यानी ग्रोस डोमेस्टिक प्रोडक्ट होता है वो क्या होता है?
इस प्रश्न का उत्तर होगा जीडीपी में अप्रत्यक्ष कर यानी इनडायरेक्ट टैक्स को घटाकर सब्सिडी जोड़कर जीडीपी निकाला जाता है। तो ऑप्शन ए इसका क्या होगा? राइट आंसर हो जाएगा। जीएनपी में मूल ह्रास को घटाकर नहीं, ग्रोस नेशनल प्रोडक्ट होता है ये, और एनएनपी का अर्थ होता है नेट नेशनल प्रोडक्ट होता है। मूल ह्रास को भत्ते में जोड़कर ये भी गलत है। जीडीपी का, जीडीपी से सब्सिडी और अप्रत्यक्ष कर जोड़कर नहीं, अप्रत्यक्ष कर घटाकर जीडीपी में जो है, जीडीपी में जो अप्रत्यक्ष कर होता है यानी इनडायरेक्ट टैक्स होता है, उसको सब उसको घटाकर और सब्सिडी इसमें जोड़ जोड़कर जीडीपी निकाला जाता है। या फिर ठीक है, जीडीपी को निकालने के लिए जीडीपी में आप सब्सिडी को ऐड करके, सब्सिडी ऐड करके इनडायरेक्ट टैक्स को माइनस कर दीजिए, तब भी जीडीपी आप निकाल सकते हैं। अगला जो प्रश्न है, किस आंदोलन के नेतृत्व करने के लिए मार्टिन लूथर किंग को जाना जाता है? बहुत ही अच्छा प्रश्न है। इस प्रश्न का सही उत्तर होगा रंगभेद के विरुद्ध जो है मार्टिन लूथर को जाना जाता है। रंगभेद के विरुद्ध जो है इन्होंने अपना नेतृत्व किया था। तो ऑप्शन बी इसका क्या होगा? सही उत्तर हो जाएगा। शांति निकेतन, शांति निकेतन की स्थापना के द्वारा किया गया था? इस प्रश्न का सही उत्तर होगा ऑप्शन ए रविन्द्रनाथ टैगोर जी के द्वारा। वर्ष 1901 में, वर्ष 1901 में बोलपुर में ब्रह्मचर्य आश्रम नामक एक आवासीय विद्यालय की स्थापना की, जो शांति निकेतन के नाम से क्या हुआ? प्रख्यात हुआ। तथा 1921 में विश्व भारती में परिणित हुआ। 1921 में ये क्या हो गया था? विश्व भारती में परिणित हो गया। तो ये सारे फैक्ट आप लोग ध्यान में रखेंगे। अगला जो प्रश्न है, कौन सा भारतीय सामाजिक कार्यकर्ता कुष्ठ रोगियों के बीच कार्य करने के लिए विख्यात है? इस प्रश्न का सही उत्तर होगा बाबा आमटे। ऑप्शन बी इसका क्या होगा? राइट आंसर हो जाएगा। आधुनिक ओलंपिक खेलों का सर्वप्रथम आयोजन कब हुआ था? बहुत ही इजी प्रश्न है। अगर आधुनिक ओलंपिक की खेलों की शुरुआत की बात करें तो इसकी शुरुआत जो है 1876 ईस्वी में हुआ था। 4 अप्रैल अठारह सौ छियानवे ईस्वी में, सॉरी 4 अप्रैल अठारह सौ छियानवे ईस्वी में इसकी शुरुआत हुई थी। तो ऑप्शन डी इसका क्या होगा? राइट आंसर हो जाएगा।
यूनान की राजधानी एथेंस में 4 अप्रैल अठारह सौ छियानवे को आधुनिक ओलंपिक खेल का प्रथम आयोजन हुआ था। तो ऑप्शन डी इसका क्या होगा? राइट आंसर हो जाएगा। सूची वन को सूची टू से सुमेलित करना है। दिया हुआ है सूची और राष्ट्रपति, सूची वन और राष्ट्रपति दिया हुआ है। संसद जो है, संसद के सदस्य जो होंगे वो वो क्या कहलाएंगे? लोक संसद के सदस्य जो होंगे वो क्या कहलाएंगे? वो किस प्रकार से निर्वाचित किए जाते हैं? वयस्क मताधिकार के द्वारा। राष्ट्रपति वयस्क मताधिकार का मतलब जिसकी उम्र 18 वर्ष है, क्योंकि संसद सदस्य जो होता है, लोकसभा के सदस्य जो चुने जाते हैं उसे संसद के सदस्य कहा जाता है, तो वयस्क मताधिकार के द्वारा चुना जाता है। और राष्ट्रपति की अगर बात करें तो राष्ट्रपति जो है, राष्ट्रपति की अगर बात करें तो राष्ट्रपति जी होते हैं जो निर्वाचित मंडल द्वारा निर्वाचित किए जाते हैं। तो राष्ट्रपति का हो जाएगा वन हो जाएगा, बी का वन हो जाएगा और ए का फोर हो जाएगा। और उपराष्ट्रपति की अगर बात की जाए तो उपराष्ट्रपति का जो होगा संसद द्वारा निर्वाचित होते हैं। संसद के द्वारा निर्वाचित कौन होते हैं? उपराष्ट्रपति होते हैं। और लोकसभा स्पीकर की अगर बात करें तो लोकसभा द्वारा निर्वाचित होंगे, तो इसका क्या हो जाएगा? डी का हो जाएगा, इस तरह से डी का थ्री हो जाएगा। देखिए ऑप्शन में कौन है? ए का फोर, ए का फोर ऑप्शन डी में ही है सिर्फ। ए का फोर, बी का वन और डी का सी, तो ऑप्शन डी इसका क्या होगा? सही उत्तर हो जाएगा। भारत का दक्षिणतम बिंदु क्या है? भारत का दक्षिणतम बिंदु क्या है? तो भारत का दक्षिणतम बिंदु की अगर बात करें तो इंदिरा पॉइंट होता है। क्या होगा? इंदिरा पॉइंट होता है। तो ऑप्शन बी इसका क्या होगा? सही उत्तर हो जाएगा, इंदिरा पॉइंट होगा। अंडमान निकोबार द्वीप समूह में इंदिरा पॉइंट है। इसका पूर्व का नाम लाहिचिंग पित्रमेलियन पॉइंट पार्सन पॉइंट, यह पॉइंट ग्रेट निकोबार द्वीप में स्थित है। तो ये सारे फैक्ट आप लोग ध्यान में रखेंगे इससे। लाला लाजपत राय के विरुद्ध प्रदर्शन कर रहे जब वे पुलिस बर्बरता का शिकार हुए, इस प्रश्न का सही उत्तर होगा साइमन कमीशन का समय, साइमन कमीशन का बहिष्कार कर रहे थे लाला लाला लाजपत राय के द्वारा। तो वहाँ पर जब पुलिस बर्बरता से लाठियों से उन पर प्रहार किया तो यहीं यहीं पर इनकी ये घायल हो जाते हैं बुरी तरह से और इनकी मृत्यु हो जाती है। तो ऑप्शन डी इसका सही उत्तर हो जाएगा। माता टीला बहुउद्देशीय परियोजना किस राज्य में स्थित है? तो माता टीला बहुउद्देशीय परियोजना जो है ये बेतवा नदी पर बनाई गई है। यह उत्तर प्रदेश और मध्य प्रदेश की संयुक्त परियोजना है। ठीक है, तो इस प्रश्न का सही उत्तर क्या होगा? ऑप्शन ए हो जाएगा, उत्तर प्रदेश राज्य में। ग्लोबल पर भारत की स्थिति किन उत्तरी अक्षांश में के बीच है? बहुत ही आसान प्रश्न है। ग्लोबल पर भारत की स्थिति के बारे में बात किया गया है। तो भारत की स्थिति जो है ग्लोब में है, ग्लोब पर है, वो क्या है? 8.4 डिग्री और 37.6 डिग्री। 8.4 डिग्री से लेकर क्या है, उत्तरी अक्षांश तक है, 37.6 डिग्री तक है। ठीक है, तो इस प्रश्न का सही उत्तर क्या होगा? ऑप्शन सी हो जाएगा। मूल संविधान, मूल संविधान में मूलतः अधिकारों को सात भागों में वर्गीकृत किया गया था, परंतु अब केवल है। मूल संविधान में अगर मूल अधिकारों को सात वर्गों में विभाजित किया गया था जब मूल अधिकार बना था, जो कि अमेरिका से लिया गया है, अमेरिका के संविधान से लिया गया था, तो उसमें सात <clears throat> अधिकार दिए गए थे, परंतु अब केवल इसमें कितने हैं, कितने हैं? छह अधिकार रह गए, क्योंकि संपत्ति अधिकार को आर्टिकल 300 ए के तहत क्या कर दिया गया है, कानूनी अधिकार बनाया गया है। तो इस प्रश्न का सही उत्तर क्या होगा? ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। डेल्टा का निर्माण होता है जब नदी के मुहाने पर होती है। देखिए बहुत ही आसान प्रश्न है। तो इस प्रश्न का समुद्री ज्वार निर्बल होता है तब जो है डेल्टा का निर्माण होता है। ठीक है, जो बंगाल की खाड़ी में जो नदी गिरती है वो डेल्टा बनाती है। और कौन सी नदी डेल्टा नहीं बनाती है? तो याद रखिएगा नर्मदा और ताप्ती। नर्मदा और ताप्ती जो ऐसी नदियां हैं जो कि एस्चुरी बनाती है, डेल्टा नहीं बनाती है, यानी ज्वार नदमुख बनाती है। ठीक है, तो यहाँ पर क्या होगा? ऑप्शन डी इसका सही उत्तर हो जाएगा।
बौद्ध धर्म से संबंध अर्धगोलाकार अंत्येष्टि संबंध टीले को क्या कहते हैं? तो क्या कहा जाता है? स्तूप कहा जाता है। ऑप्शन ए इसका क्या होगा? सही उत्तर हो जाएगा। लेडी विद the lamp निम्नलिखित में से किसे कहा जाता है? इस प्रश्न का सही उत्तर होगा फ्लोरेंस नाइटिंगेल। फ्लोरेंस नाइटिंगेल। तो ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा। किस अधिकार को डॉक्टर बी आर अंबेडकर ने संविधान का हृदय आत्मा बताया है? तो आर्टिकल तीन, आर्टिकल बत्तीस को, ठीक है, आर्टिकल बत्तीस को जो है बी आर अंबेडकर के द्वारा संविधान का हृदय कहा गया है। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा? संविधानिक उपचारों का अधिकार की बात जो है आर्टिकल बत्तीस में कहा गया है। तो ऑप्शन डी इसका क्या होगा? राइट आंसर हो जाएगा, जिसमें बत्तीस से पैंतीस तक है। मूल अधिकार संपत्ति के साथ ही अधि, मूल अधिकारों का उल्लंघन स्थिति अनुच्छेद 226 के अंतर्गत हम उच्च न्यायालय में रिपोर्ट याचिका प्रस्तुत की जा सकती है। अफ्रीका के पूर्वी तट पर तंजानिया के पास समुद्र में कौन सा द्वीप स्थित है? बहुत ही अच्छा प्रश्न है और ये प्रश्न जो है बार बार पूछे गए हैं एग्जाम में। जंजीबार तट है। जंजीबार तट जो है अफ्रीका के पूर्वी तट के तंजानिया के पास समुद्र तल में, में स्थित है। तो ऑप्शन डी इसका सही उत्तर हो जाएगा। इसे लौंग का द्वीप के नाम से भी जानते हैं। जंजीबार को जो है लौंग के द्वीप के रूप में भी जाना जाता है। तो ये, ये जो है हिंद महासागर में स्थित, हिंद महासागर में स्थित है। पूर्वी अफ्रीका के महत्वपूर्ण व्यापारिक केंद्र के रूप में भी प्रसिद्ध है। तो ये सारे फैक्ट आप लोग ध्यान में रखेंगे। अगला जो प्रश्न है, भारत आने वाला प्रथम अमेरिका राष्ट्रपति कौन था? बहुत ही अच्छा प्रश्न है। भारत आने वाले प्रथम भारतीय राष्ट्रपति जी जो है कौन थे? तो वे हैं ड्वाइट आइजनहावर। ये जो है प्रथम राष्ट्रपति जो हैं अमेरिकी के, जो कि भारत आने वाले हैं। तो ऑप्शन ए इसका सही उत्तर हो जाएगा। भारत के राष्ट्रीय पक्षी मोर को कब मान्यता प्रदान की गई है? तो इस प्रश्न का सही उत्तर होगा उन्नीस सौ उनचास ईस्वी में। तो ऑप्शन ए इसका क्या होगा? सही उत्तर हो जाएगा। कागज का आविष्कार सर्वप्रथम कहाँ हुआ था? तो कागज का आविष्कार की बात करें तो चाइना में 105 ईस्वी में हुआ था। कब हुआ था? 105 ईस्वी में हुआ था। यही सर्वप्रथम लिखने की कला भी विकसित हुई है।
The better man किसकी कृति है? The better man जो है वो है अनीता नायर की कृति है। अगला जो प्रश्न है, मुगल शासक ने मनसबदारी प्रणाली का प्रवर्तन डैश के द्वारा किया था। तो होगा किसके द्वारा किया था? अकबर के द्वारा किया गया था। मनसबदारी व्यवस्था जो है मुगलों के द्वारा, अकबर के द्वारा किया गया था। ये एक सैनिक व्यवस्था का प्रमुख विशेषता थी। मुगल बादशाह ने अकबर ने इसे आरंभ किया था। अकबर ने इसकी प्रेरणा संभवतः खलीफा अबुल सईद द्वारा चंगेज खां तथा तैमूर द्वारा स्वीकार की गई सैनिक व्यवस्था से प्राप्त की थी। आगे है, मांग का नियम की अभिव्यक्त करता है। मांग यानी लॉ ऑफ डिमांड क्या अभिव्यक्त करता है? तो मांग की अगर बात करें, किसी कीमत में परिवर्तन उसी मांग पर प्रभाव है, प्रभाव पड़ता है लेकिन ये अभिव्यक्त नहीं करता है। किसी वस्तु की मांग में परिवर्तन उसकी कीमत पर प्रभाव, किसी वस्तु की मांग में परिवर्तन का उसके स्थापन की आपूर्ति का प्रभाव, ये बिल्कुल सही हो जाएगा कि किसी वस्तु की अगर मांग जो है उसके स्थापन की आपूर्ति का प्रभाव है। जैसे किसी भी वस्तु की मांग डिमांड बढ़ गई, उसकी आपूर्ति जो है कम हो रही है, तो इसका इफेक्ट मांग के नियम मांग पर पड़ता है। जैसे मार्केट में सामान की ज़रूरत है 8 किलो, ठीक है, और डिमांड और इसकी पूर्ति जो है 4 किलो हो रही है, मतलब कि मांग जो है कहीं ना कहीं आपूर्ति पर इसका क्या है, प्रभाव पड़ रहा है। तो क्या करेंगे मार्केट के लोग, इसका क्या करेंगे, प्राइस को इंक्रीज कर देंगे। प्राइस को इंक्रीज कर देने से क्या होगा, प्राइस जैसे इंक्रीज होगा लोग खरीदना कम कर देते हैं। अब एग्जाम्पल के तौर पर समझिए कि टमाटर जो है अभी हाल ही के दिनों में 160 रुपये के जी हो गया था, तो लोग जो है अब 1 केजी नहीं खरीदेंगे बल्कि 100 ग्राम खरीदेंगे, यानी पर टमाटर की टमाटर का जो स्टॉक है वो कम हो गया है। तो क्या करेंगे, मार्केट में इसकी प्राइस वैल्यू बढ़ा देंगे और प्राइस जैसे ही बढ़ेगा इसकी डिमांड क्या होगी, कम हो जाएगी। क्यों? क्योंकि लोग महंगे, महंगाई जब बढ़ेगी तो लोग खरीदना कम कर देंगे और लोग खरीदना कम कर देंगे तो इस तरह से मार्केट की क्या होगी, पूर्ति हो जाएगी और इसका जो है इफेक्ट भी इस प्रकार से आपूर्ति का प्रभाव पड़ेगा। आप लोग अच्छे तरीके से समझ गए। अब टमाटर 20 रुपये किलो हो गया, अब लोग सस्ते देखकर क्या है, 1 किलो जहाँ खरीदने वाले थे वहाँ 2 केजी भी खरीद सकते हैं। क्यों? क्योंकि इस, इसका डिमांड पर असर पड़ता है, प्राइस पर असर पड़ता है।
अब आगे, भारत में किस राज्य में बृहत तटीय रेखा है? ये हम आप जब इकोनॉमिक्स हम अच्छे से पढ़ाएंगे लॉ ऑफ डिमांड में तो इसकी चर्चा हम लोग करेंगे, एक एक टॉपिक को अच्छे से समझाएंगे। तो भारत में राज्य की बृहत तटीय रेखा, सबसे बड़ी तटीय रेखा की अगर बात करें तो किसकी है? गुजरात की है, गुजरात की है। उसके बाद दूसरे नंबर पर है आंध्र प्रदेश का, तो डी नंबर इसका सही उत्तर हो जाएगा। किस अनुच्छेद के अनुसार चौदह वर्ष से कम आयु के बच्चों को कारखानों में एवं अन्य जोखिम कार्य वाले कार्यों को नहीं लगाया जा सकता है? इस प्रश्न का सही उत्तर होगा अनुच्छेद 24 के अनुसार चौदह वर्ष से कम आयु के बच्चों को कारखाने में कार्य करना वर्जित है। तो ऑप्शन ए इसका सही उत्तर हो जाएगा। पीआईएल की बहुत बात हुई थी। ज-, जनहित याचिका किस न्यायालय के द्वारा दायर की जा सकती है? तो इस प्रश्न का सही उत्तर होगा उच्च न्यायालय, उच्चतम न्यायालय और उच्च न्यायालय दोनों में ही जनहित याचिका फाइल दायर किया जा सकता है। ऑप्शन डी इसका क्या होगा? सही उत्तर हो जाएगा। भारत के पश्चिमी समुद्र तट पर वर्षा किस मानसून में होती है? तो ये होती है दक्षिण पश्चिम मानसून से होती है, जो कि केरल में अभी अक्टूबर नवंबर के महीने में बारिश होती है। तो इस प्रश्न का सही उत्तर क्या होगा? ऑप्शन डी हो जाएगा। भोपाल गैस कांड किस तिथि को हुआ था? ये बहुत पूछा जाता है। भोपाल गैस कांड किस तिथि को हुआ था? तो ये हुआ था 3 दिसंबर उन्नीस सौ चौरासी को। और इसमें किस गैस, इसमें जो है मिथाइल आइसोसाइनाइड गैस जो का रिसाव हुआ था, जिसमें हजारों लोगों की जाने गई थी। तो ऑप्शन ए इसका सही उत्तर होगा। सूची वन को सूची टू से जो है मिलान करना है। यहाँ पर दिया हुआ है सरोजिनी नायडू। सरोजिनी नायडू जो है, सरोजिनी नायडू भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की थी। एम ए जिन्ना, जिन्ना की अगर बात करें तो M A Jinnah Muslim League हो जाएगा। तेज बहादुर सिप्रू, तेज बहादुर सिप्रू हिंदू महासभा और B D Savarkar Liberal Party. तो इस तरह से ए का दो, ए का दो ए में भी है और सी में भी है, और बी का ए, बी का ए दोनों में है, ए और बी दोनों में है, और सी का सी, सी का सी ऑप्शन बी में है। तो इस तरह से ऑप्शन बी इसका क्या होगा? सही उत्तर हो जाएगा। आज के सेट का आखिरी प्रश्न, सत्याग्रह आश्रम की स्थापना।
1915 में किनके द्वारा किया गया था स्थापना? उनके संस्थापक कौन थे? सत्याग्रह आश्रम की स्थापना 1915 में किनके द्वारा किया गया था? इस प्रश्न का सही उत्तर जो होगा इंदुभाई याग्निक के द्वारा हुआ था। तो इस तरह से इस तरह से आज के सेट का जीके सेक्शन जो है वह समाप्त हो गया। यदि आपको यह वीडियो अच्छा और हेल्पफुल लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाना ना भूलें। नेक्स्ट में इस वीडियो में हम लोग करंट अफेयर को भी इंक्लूड करेंगे और इसको धीरे धीरे इसका लेवल बढ़ता जाएगा। तो अभी के लिए बस इतना ही। यदि आपको वीडियो अच्छा और हेल्पफुल लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाना ना भूलें और इसका Pdf प्राप्त करने के लिए डिस्क्रिप्शन के नीचे हमारा टेलीग्राम का लिंक मिल जाएगा, वहां से जाकर आप इसका Pdf भी प्राप्त कर सकते हैं। मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में, अभी के लिए इतना ही। जय हिंद।